Good evening to one and all. आज हम ये टॉपिक पे जो बात करने जा रहे हैं, बड़ा कॉमन टॉपिक है और ख़ास करके स्टूडेंट्स जो क्लास एट्थ, नाइन्थ, टेंथ, एलेवेंथ, इनके अंदर ये क्वेरी होती है कि आखिर एक अच्छा वकील कैसे बना जाए, कैसे आप एक अच्छा वकील बनते हैं या आ, कैसे एक वकील बनते हैं। पहले तो वकील बन जाएं, उसके बाद अच्छे वकील बने। आज हम इसी बात पे चर्चा करेंगे। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूं। स्टेप वन ये है कि यदि आप क्लास टेंथ से पहले ये बात सोच रहे हैं कि आपको एडवोकेट बनना है, वकालत के क्षेत्र में जाना है, जज बनना है, तो क्लास टेंथ एक ऐसा मोड़ आता है जहां पे आपको चूज करना होता है कि क्लास इलेवेंथ में आर्ट्स लिया जाए या साइंस लिया जाए। और यदि इस समय पे आपके दिमाग में यह है कि वकील बनना है या लॉ करना है, तो सबसे बेस्ट अप्रोप्रिएट स्टेज यही है क्लास टेंथ वाला, जहां पे आप सही तरीके से डिसाइड करके आगे बढ़ सकते हैं। हालांकि ये बात भी मैं साथ के साथ बताना चाहूंगा कि यदि इस स्टेज पे आपको पता ही नहीं है लॉ क्या है, तो एक और स्टेज आएगा, वहां भी नहीं पता है तो फिर एक और स्टेज आएगा, वहां भी नहीं पता है तो एक और स्टेज आएगा। मतलब लॉ में एंट्री का अलग-अलग रास्ता है, बहुत सारे रास्ते हैं। आप जिस रास्ते से भी जाना चाहें ये डिपेंड करता है आप पे। तो क्लास टेंथ में या तो आर्ट्स लेंगे या साइंस लेंगे। मैं जो कि गांव से आता हूं तो वहां पे तो ऐसा है कि जी क्लास इलेवन ट्वेल्थ में साइंस ही लेना है, साइंस जो लिए वो बहुत बढ़िया स्टूडेंट है और जो साइंस नहीं लिए वो बेकार से स्टूडेंट। ये धारणाएं जो बनी है वो बिल्कुल गलत है, सरासर गलत है। अब मैं इस स्टेज पे आकर के मैं ये बात बिल्कुल क्लियरली बता सकता हूँ, आप चाहें तो अपने पेरेंट्स को दिखा सकते हैं। चलो मान लिया कि हम आर्ट्स ले लिए, तो इसलिए मैं बोल रहा हूं कि ये स्टेज सबसे बेस्ट है क्योंकि आर्ट्स में एक पेपर होता है लीगल स्टडीज का। 2015 से पहले तक ये पेपर नहीं हुआ करता था। 2015 में गवर्नमेंट को लगा कि नहीं, लीगल लिटरेसी जरूरी है देश में, बच्चों को लीगली लिटरेट बनाना बहुत जरूरी है, अदरवाइज फिर आगे काफी डिफिकल्टी उनको फेस करनी पड़ती है। इसीलिए क्लास इलेवेंथ के स्टेज पे, ट्वेल्थ के स्टेज पे लीगल स्टडीज का एक पेपर इंक्लूड किया गया। लेकिन ये पेपर आप तभी ले सकते हैं जब आर्ट्स वाले सेक्टर में जब आप लेंगे तो फिर लीगल लिटरेसी, लीगल स्टडीज का एक पेपर आप चाहें तो ले सकते हैं। यदि क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ में लीगल स्टडीज पढ़ लिया तो आप समझिए कि उस स्टेज पे आपको लॉ पे एक अच्छा ग्रिप बन जाता है। लेकिन चलो, सारे लोग इतने भाग्यशाली नहीं होते हैं कि क्लास टेंथ में उनको पता लग जाए कि उनको लॉ करना है, या उनको क्लास टेंथ में पता लग जाए कि लॉ भी कोई चीज होती है। उस समय तक तो दिमाग में सिर्फ या तो डॉक्टर बनना होता है या फिर इंजीनियर बनना होता है।
इससे ज़्यादा तो कम, या फिर जो बचे कुचे हैं उनको आईएएस बनना होता है, है ना। तो उस समय लॉ को ज़्यादा तवज्जो नहीं दी जाती है। बट जिनको समझ में आता है, जिनको अच्छा गाइडलाइन मिलता है, गाइडेंस मिलता है अपने सीनियर से, अपने फादर से, मदर से, या अपने और पेरेंट्स से, फ्रेंड से, उनके लिए ये स्टेज सबसे बेस्ट है। आप क्लास टेंथ के बाद क्या करें, आप जो है लीगल स्टडीज का पेपर आप ले लीजिए, उसके बाद फिर आगे प्रोसीड कर लीजिए, क्लास इलेवेंथ ट्वेल्थ पढ़िए, उसके बाद यहाँ पे CLAT का एग्जामिनेशन देंगे, जिस जिसके बारे में मैं अभी बात करूंगा। लेकिन चलो कोई बात नहीं, बहुत सारे ऐसे भी पेरेंट्स होंगे जो बोलेंगे नहीं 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 ऐसा नहीं करते हैं, एक काम करते हैं कि हम साइंस ही बच्चे को दिलवाएं। कोई बात नहीं, आपकी मर्जी है, आपका बच्चा है, साइंस दिलवा दीजिए। साइंस में भी दो कैटेगरी की चीजें होंगी, या तो पीसीएम होगा या पीसीएमबी होगा, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स, या फिर physics chemistry mathematics and biology. मैं इत्तेफाक से यहाँ पे था, पर्सनली स्पीकिंग मैं इस वाले आ, सेक्टर में था, बट एनीवे ये दोनों आप चाहें तो ले सकते हैं और फिर आगे प्रोसीड कर दें। क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ में मान के चलते हैं कि आप पीसीएमबी या पीसीएमबी या पीसीएम ले लिया, उसके बाद क्लास ट्वेल्थ हो गया क्या, खत्म। अब समझ में आया कि आपको लॉ करना है। यदि टेंथ में आ जाता तो ये वाला ले लेते, नहीं समझ में आया एक स्टेप आगे बढ़ गए, फिर लगा कि नहीं नहीं अरे यार बीच में इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ा, दोस्त से पता लगा अरे लॉ भी कुछ चीज होता है तो इसको करते हैं। तो अब क्या करना है कि अब आपको CLAT का एग्जामिनेशन देना है। CLAT के एग्जामिनेशन के लिए जो रिक्वायरमेंट है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, वो ये है कि आप क्लास ट्वेल्थ पास होने चाहिए। किसी भी क्षेत्र में हो कोई फर्क नहीं पड़ता, आर्ट्स में हो, साइंस में हो, कुछ और हो, फर्क नहीं पड़ता, क्लास ट्वेल्थ पास हो जाएं। क्लास ट्वेल्थ पास होने के बाद CLAT का एग्जामिनेशन दीजिए और पाँच साल का कोर्स होता है लॉ का, वो कॉमन लॉ एडमिशन टेस्ट जिसको बोलते हैं नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी के लिए। आजकल और भी कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी जिसमें इंक्लूड हो गई हैं, तो आप देख लीजिएगा कि अभी क्या स्टेटस है। Recently Delhi university faculty of law पाँच साल का कोर्स लॉन्च किया है और कहा है कि CLAT के का जो मार्क्स होगा, CLAT का एग्जामिनेशन देंगे और जो मार्क्स होगा उसी के अकॉर्डिंग हम एडमिशन लेंगे। तो आप देख लीजिएगा कि CLAT में, CLAT के वेबसाइट पे जाकर के कि कितने कॉलेजेस जिसमें इंक्लूडेड हैं जो पाँच साल का कोर्स कराते हैं वो CLAT के थ्रू जाएंगे। कुछ ऐसे कॉलेज या यूनिवर्सिटीज होंगे जो अलग से अपना पाँच साल का एग्जामिनेशन कंडक्ट कराती होंगी, तो आप उस हिसाब से देख लीजिएगा। मतलब यह हुआ कि क्लास ट्वेल्थ के बाद एक जो एंट्री है लॉ में, उसमें कौन सा कोर्स है, B L L B का होगा, B S C L L B होगा, बी कॉम LLB होगा, अलग अलग नाम से होगा। बी LLB इसलिए है, B S C L L B, B com L L B इसलिए है क्योंकि पांच साल का ये कोर्स है। बी ए प्लस LLB एक तरीके से हम कह सकते हैं, लेकिन ये पांच साल का कोर्स होता है क्लास ट्वेल्थ के बाद, ट्वेल्थ प्लस पांच, फाइव ईयर्स का कोर्स है, आप चाहें तो इसको कर सकते हैं। चलो ठीक है, ये भी हो गया कि जी CLAT में बहुत सारे एडमिशन ले लिए बच्चे, फिर लॉ कर लिया, उसके बाद आगे प्रोसीड कर गए।
कई ऐसे बच्चे होंगे जो ना तो क्लास 10th के स्टेज पे उनको पता होगा लॉ है, ना तो क्लास 12th के स्टेज पे पता होगा कि लॉ है। जैसे मैं था, मुझे तो पता ही नहीं था कि लॉ भी कुछ होता है। तो फिर क्या करेंगे, क्या उनके रास्ते बंद हो जाएंगे क्या? आप अपने आप से पूछिए, क्या उनके रास्ते बंद हो जाने चाहिए? लॉ एकमात्र ऐसा कोर्स है, ऐसा सिलेबस इस तरीके से डिजाइन किया गया है कि जब जागो तभी सवेरा। जब आपको लगा कि लॉ करनी चाहिए तो भैया आपके आसपास एक आध एंट्री तो अवेलेबल हो। तो जैसे मैंने बताया कि 10th में नहीं था पता, चलो कोई बात नहीं, 12th में भी नहीं था पता, अब पता लग गया ना। 12th करने के बाद अब पता लगा कि जी लॉ भी कुछ चीज होता है। या तो आप Graduation में होंगे तब पता चला अच्छा लॉ भी कोई चीज होता है। अब क्या करें, अब तो मेरा 10th और 12th चला गया, तो अब कैसे जाएं, कैसे करें? टेंशन लेने वाली बात नहीं है। एक और तरीके का कोर्स आता है जो 3 साल का कोर्स होता है, 3 ईयर LLB कहा जाता है उसको। तो क्लास 12th में या तो मान के चलो हो गया तब तो ठीक है, 5 साल वाला कोर्स कर दिए, नहीं हुआ तो या तो आप ड्रॉप ले लेते हैं जी, एक बार और CLAT का तैयारी करेंगे, या फिर दूसरे, दूसरा जो ऑप्शन है कि जी एडमिशन ले लो, Graduation में किसी भी कोर्स में एडमिशन ले लो। यहाँ भी फिर से वही बाधा उत्पन्न होगी, आर्ट्स में ले, साइंस में ले, जिसमें लेना है ले लीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता। क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूँ, क्योंकि जब हम Graduation लेवल की बात करेंगे, आफ्टर Graduation जो LLB 3 ईयर LLB का जो एग्जाम होता है, उसमें भी जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसमें ये कभी नहीं कहा जाएगा कि साहब आप साइंस पढ़े हों या आर्ट्स पढ़े हों, इकोनॉमिक्स पढ़े हों तभी आपको एडमिशन लेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। आप संस्कृत से Graduation क्यों ना किए हों, आप केमिकल साइंस से क्यों ना किए हों, आप कुछ और मेथोडोलॉजी पढ़ लिए हों, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। ग्रेजुएट यदि हैं तो आप क्या हैं, LLB 3 ईयर का जो एग्जामिनेशन होता है उसके लिए आप एलिजिबल हैं। और ये 3 साल का एग्जामिनेशन होता है, मतलब क्या हुआ कि 3 साल आपने Graduation कर दिया आफ्टर 12th और उसके बाद फिर आपने लॉ किया, तो ये जो डिग्री है उसको बी LLB नहीं कहते हैं, इसमें नॉर्मल LLB कहते हैं या कई जगह LLB ऑनर्स भी कहा जाता है। और जो 5 साल वाला कोर्स है या तो वो बी LLB होगा, बी एस सी LLB होगा, बी कॉम LLB होता है, डिपेंड करता है कि उसके कॉम्बिनेशन सब्जेक्ट्स के क्या-क्या होंगे, वो आप रिस्पेक्टिव कॉलेज में जाकर के देख लीजिएगा। तो आफ्टर Graduation वाला जो LLB है वो 3 साल का होता है। अब कई स्टूडेंट्स के दिमाग में ये डाउट होता है कि सर इस दोनों में अंतर क्या है, 5 साल वाला और 3 साल वाले में क्या कुछ अलग है, क्या अंतर है, आगे क्या होगा, क्या इसका वैल्यू कम है, किसका ज़्यादा है। बहुत सब तरीके के अनाप शनाप क्वेश्चंस आज मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। पहला क्वेश्चन जो आपके दिमाग में उठेगा, difference between B L L B या B S C B com जो भी है आप देख लीजिएगा, और LLB, भैया कोई डिफरेंस नहीं है, डिग्री सेम है, बस अंतर ड्यूरेशन का है कि ये क्लास 12 के बाद 5 साल में हो जाएगा।
ये पाँच साल में नहीं होगा। क्यों? क्योंकि क्लास 12th के बाद प्लस तीन आपने Graduation किया और प्लस तीन फिर से क्या हुआ, लॉ कर लिया, LLB कर लिया, तो ये तीन प्लस तीन कितने हो गए, छः हो गए। तो यहाँ पे एक साल आपको ज्यादा देना पड़ गया, एक साल का एक्सपोजर ज्यादा है आपका, अलग-अलग सब्जेक्ट में हो सकता है, अलग-अलग कॉलेज में हो सकता है, लेकिन एक्सपोजर एक साल का ज्यादा है, एक साल का समय ज्यादा लग रहा है। यदि आप समय बचाना चाहते थे तो पहले पता होता, पहले पता होता तो पाँच साल वाला कर लेते। किसी कारणवश पाँच साल वाला नहीं कर पाए, Graduation कर लिए तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, एक साल की ही बात है। LLB करने का यदि शौक है, एम्बिशन है, जज बनना है, तो आपको रोका नहीं जा सकता है, आप कर सकते हैं, बस एक साल एक्स्ट्रा लगेगा, कोई बात नहीं। प्लस पॉजिटिव चीज ये भी है कि एक साल में आप नया चीज, बहुत चीज सीखेंगे भी, ये भी चीज है। तो यहाँ से हो जाता है। दूसरा क्वेश्चन आता है कि कौन सा बेटर है, कौन सा अच्छा है, विच वन इज बेटर। तीन साल, भैया ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कोई पैरामीटर नहीं है, कोई रिसर्च नहीं है जो ये कहता है कि नहीं ये वाला अच्छा है, जो ये कहे कि नहीं तीन साल वाला अच्छा है। नहीं, दोनों कोर्सेस अपने आप में ठीक है, अपने जगह पे अच्छा है। डिपेंड करता है कि पढ़ने वाला कौन है, डिपेंड करता है कि आपने कितनी मेहनत की है। लेकिन प्रैक्टिकली स्पीकिंग, चूंकि मैं एक प्रैक्टिसिंग advocate हूं तो मैं समझता हूं चीज़ों को। मैंने देखा है स्टूडेंट्स को जो पाँच साल वाला कोर्स करके आते हैं और तीन साल में, दोनों में थोड़ा अंतर ये होता है कि जो पाँच साल वाले जो स्टूडेंट्स हैं जो कोर्स करके आए हैं, उनका कॉरपोरेट की तरह ज़्यादा रुझान होता है, ज़्यादा ध्यान उधर होता है। मे बी उनका सिलेबस का स्ट्रक्चर इस तरीके से है एनएलयूज में, जो उनको कॉरपोरेट लॉ में जो है, या फिर टू बी वेरी फ्रैंक वो बोलते हैं ना पैकेज, कितने का पैकेज मिला, वो वाला सीन जो है पाँच साल वालों में ज़्यादा। ये मैं व्यक्तिगत अप, मेरा अपना ऑब्जर्वेशन है, कोई ज़रूरी नहीं है कि मैं जो बोल रहा हूँ आपको भी वैसा लगे, मैं ये नहीं कहता, बट मेरा अपना एक्सपीरियंस है कि फाइव ईयर वाला जो है ना पैकेज वाला, पैकेज कोई कंपनी आई, फर्म आई, पैकेज दिया, वो चलेगा। ये जो तीन साल वाला जो कोर्स बच जाता है वो क्या होता है, उसमें एक्सपोजर ज़्यादा है, चूंकि ज़्यादा टाइम लगा रहे हैं आप, अलग अलग जगह घूम रहे हैं, चार जगह आप फेल होकर के फिर आ रहे हैं, तो इसमें मैच्योरिटी का लेवल थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ जाता है, ऐसा मेरा मानना है। तो ये ऑफेंड ना हो पाँच साल वाले कि जी आप ये बोल रहे हैं कि मैं इमेच्योर हूँ, ना ना ना, ऐसा नहीं बोल रहा, ये मेरा अपना परसेप्शन है। और मुझे लगता है कि ये ज़्यादा फेल्योर होने के बाद, ज़्यादा इधर उधर घूमने के बाद फिर लॉ करते हैं, तो थोड़ा सा मैच्योरिटी लेवल इनमें ज़्यादा बढ़िया होता है। और प्रैक्टिस में, to be very frank, practice में, वकालत में, लिटिगेशन में मैंने देखा है कि जो तीन प्लस तीन वाला जो है आफ्टर Graduation वाले जो हैं वो ज़्यादातर हैं, वो पैकेज वैकेज पे ज़्यादा बिलीव नहीं करते हैं, मेहनत पे लिटिगेशन पे, ताकि आगे चल करके यदि जज बनना है तो ऑब्वियसली सात साल बाद हो सकता है वो डिस्ट्रिक्ट जज बने। उस पर भी मैं वीडियो बनाऊंगा कि जज बनने के कितने तरीके हैं। जिस तरीके से मैंने इसमें बताया आपको कि अलग अलग तरीके हैं लॉ में एंट्री करने के, बी एल एल बी, उसके बाद आप LLB नॉर्मल कर लें, वैसे ही जज बनने के लिए अलग अलग एंट्रीज है। एक छूट गया तो दूसरा पकड़ा गया, दूसरा छूट गया तीसरा पकड़ा गया, तीसरा छूट गया चौथा पकड़ा गया। उसके बारे में भी हम किसी और दिन बात करेंगे। तो जी ऐसा कुछ नहीं है कि कौन सा ज़्यादा अच्छा है, कौन सा ख़राब है, ऐसा कुछ नहीं है। Which one is good for this judicial service, ऐसा नहीं है, दोनों सही है, डिपेंड करता है कि आप कौन सा किए हैं और कितना मेहनत किए हैं। लिटिगेशन के लिए मैंने आपको बता दिया कि थोड़ा सा मेरा अपना एक्सपीरियंस है कि तीन साल वाला जो कोर्स है उसमें एक्सपोजर ज़्यादा मिलता है, क्योंकि एक साल आप ज़्यादा पढ़ते हैं तो इसलिए एक्सपोजर ज़्यादा होता है, तो उस हिसाब से थोड़ा एक्सपीरियंस भी आपको लिटिगेशन में ज़्यादा होता है। तो इस तरीके से आज हमने इस वीडियो में ये देखा है कि कैसे वकील बनते हैं, क्या तरीके हैं। क्लास टेंथ के स्टेज पे मैंने बताया, क्लास टेंथ में आपको नहीं पता चला, क्लास ट्वेल्थ के स्टेज पे बताया, वहाँ भी नहीं पता चला जी, ग्रेजुएशन के स्टेज पे बताया, वहाँ भी नहीं पता चला, तो आप किसी जॉब में कर लिए, पंद्रह साल तक जॉब कर लिए मान लेते हैं, और सोलहवां साल पता लगा अरे यार लॉ करना चाहिए था, गड़बड़ हो गया, कर सकते हैं क्या आप? तो अब आप नेट पे सोर्स सर्च करना शुरू कर देंगे कि can I pursue LLB after you know forty years, fifty years, whatever, जो भी उम्र के होंगे उसमें। तो जी मैं आपको ये बताऊं कि अभी भी आप कर सकते हैं, क्योंकि थ्री ईयर का जो LLB होता है उसमें कोई एज क्राइटेरिया नहीं होता। मैंने Delhi university faculty of law से किया है, यहाँ पे साथ में हमारे fifty years, sixty years after retirement हमारे साथ बैठ के पढ़ते थे। आर्म फोर्सेस में हैं, रिटायर हो गए, सिविल सर्वेंट हैं, रिटायर हो गए, फिर जाके पढ़ते हैं। तो जी LLB का जो दायरा है वो काफ़ी ब्रॉड है। जब जागो तभी सवेरा, जब आपको लगा कि LLB करनी चाहिए, आप करने के लिए स्वतंत्र हैं, कर सकते हैं, कोई डिफिकल्टी एज सच नहीं होती है। एक दो और क्वेरी आता है कि क्या हम डिस्टेंस, डिस्टेंस लर्निंग कोर्स जो होता है कि आप जो है क्लास अटेंड ना करें और वैसे ही LLB कर लें। जी LLB और एमबीबीएस ये दो ऐसा कोर्स है जो प्रैक्टिकल इन नेचर होता है और डिस्टेंस लर्निंग माध्यम से आप नहीं कर सकते हैं। That is not recognised by the bar, bar council of India, जो रेगुलेटरी बॉडी है law education का, उससे रिकॉग्नाइज नहीं होता है। तो यदि कोई कॉलेज करा भी रहा है तो आप मान के चलिए that is not recognise by the bar, और यदि बार से रिकॉग्नाइज नहीं है तो लाइसेंस आपको नहीं मिलेगा, लाइसेंस नहीं मिलेगा तो प्रैक्टिस नहीं कर सकते हैं, लाइसेंस नहीं मिलेगा तो जज नहीं बन सकते हैं, लाइसेंस नहीं मिलेगा तो आप प्रैक्टिकली कुछ भी नहीं कर सकते हैं। बाकी अपना कुछ करना है तो कर लीजिए।
तो आप ये देख लीजिएगा कि ये डिस्टेंस लर्निंग वाला अवेलेबल नहीं है, रिकग्नाइज नहीं है। बस आज के लिए इतना ही। आशा करते हैं कि बच्चे जो इस वीडियो को देख रहे होंगे उनको ज़रूर कुछ ना कुछ नया चीज़ सीखने को मिला होगा। यदि फिर भी कुछ क्वेश्चन रह जाता है तो वैसे मैं the legal Indian जो चैनल पे आप देख रहे हैं, the legal Indian, और दूसरा चैनल है askyourvakil, इसमें मैं लगातार लॉ से जुड़ी जानकारी आपको देता रहता हूँ। चूँकि मैं प्रैक्टिस में हूँ, खुद लिटिगेशन कर रहा हूँ delhi high court और दिल्ली के जितने भी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स हैं वहाँ पे, तो प्रैक्टिकल चीज़ों को भी मैं स्टूडेंट्स को बताता रहता हूँ। यदि किसी भी स्टूडेंट को कोई डाउट हो जाए तो nine seven double one nine double three four double zero इस पे आप व्हाट्सएप आप कर दीजिएगा, हमारी टीम आपको ज़रूर गाइड करेगी। तो आज के लिए इतना ही। अगले वीडियो में हम कुछ और बात करेंगे, कुछ नई जानकारी के साथ आपसे मिलते हैं। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। नमस्कार।